खाली पेट खाने की आदतें और उनके स्वास्थे पर पढ़ने वाले प्रभावों को लेकर कई धारणाएं और परंपराएं प्रचलित हैं। हालांकि वैग्यानिक और आयुर्वेदिक दृष्टिकोंड से भी खाली पेट कुछ चीजें खाने के कई फायदे होते हैं। लेकिन यह भी ध्यान रखना जरूरी है कि यह व्यक्ति की शारीरिक स्थिति, मौसम और जीवन शैली पर भी निर्भर करता है। कहानी शुरू करने से पहले आप से अनुरोध है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। खाली पेट पानी पीना सबसे सरल और प्रभावी तरीका है अपने दिन की शुरुआत करने का। इससे न केवल शरीर हाइडरेटेड रहता है बलकि पाचन तंतर भी ठीक रहता है। आयूर्वेद के अनुसार सुबह-सुबह पानी पीने से शरीर की सफाई होती है। और यह मोटापे से बचाव में भी मदद करता है। अगर आप सुबह-सुबह गुन-गुना पानी पीते हैं तो यह और भी लाबकारी होता है। क्योंकि यह शरीर के मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है और दिन भर उर्जा बनाए रखने में सहायक होता है। सुबह-खाली पेट, गुन-गुने पानी में शहद और नीम्बू का रस मिलाकर पीने से शरीर को विशाक्त पदार्थों से मुप्त करने में मदद मिलती है। यह संयोजन शरीर के मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है जिससे वजन नियंत्रित करने में मदद मिलती है। इसके अलावा यह तवचा को चमकदार बनाने और प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत बनाने में भी सहायक है। बादाम को रात भर पानी में भिगो कर सुबह खाने से मस्तिश्क की कार्यक्षमता बढ़ती है। इसमें विटामिन E, एंटियोन एक्सिडेंट्स और ओमेगा तीन फैटी एसिड होता है जो स्मरन शक्ति को तेज करने और हृदय स्वास्थे को सुधारने में मदद करता है। इसके अलावा यह शरीर को उर्जा प्रदान करता है और दिन भर की ठकान को कम करता है। पपीता एक ऐसा फल है जो खाली पेट खाने के लिए अत्यंत उप्युक्त माना जाता है। इसमें पपे नामक एंजाइम होता है जो पाचन में सहायता करता है और शरीर से विशाक्त पदार्थों को बाहर निकालता है। यह तवचा की सेहत को भी सुधारता है और वजन घटाने में सहायक होता है। इसके अलावा पपीता खाने से शरीर में विटामिन सी और एक अस्तर बढ़ता है जो रोग प्रतिरोधक शमता को मजबूत करता है। सेब को खाली पेट खाने से शरीर को विटामिन्स, फाइबर और एंटियो अक्सिडेंट्स प्राप्थ होते हैं। सेब के सेवन से दिल की बीमारियों का खत्रा कम होता है और यह वजन को नियंतरित रखने में भी मदद करता है। इसमें मौजूद फाइबर पाचन तंतर को सही रखने में सहायक होता है और इससे भूख भी कम लगती है। हालांकि कुछ चीजें खाली पेट खाने के लिए अत्यंत लाभकारी हो सकती है। कुछ खाद्यपदार्थ ऐसे भी होते हैं जिन्हें खाली पेट नहीं खाना चाहिए। इनसे पाचन तंतर पर बुरा प्रभाव पढ़ सकता है और स्वास्थे संबंधी समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। खटे फलों में सिट्रिक एसिड होता है जो खाली पेट खाने पर पेट में एसिडिटी और गैस की समस्या उत्पन्न कर सकता है। यह पाचन तंतर को भी प्रभावित कर सकता है और पेट दर्द का कारण बन सकता है। बनाना में मैगनीशियम और पोटेशियम की उच्च मात्रा होती है, जो खाली पेट खाने पर खून में मैगनीशियम और पोटेशियम का संतुलन बिगाड़ सकता है. इससे शरीर में इलेक्ट्रोलाइट्स का असंतुलन हो सकता है और दिल की धड़कने अनियमित हो सकती है टमाटर में टैनिक एसिड पाया जाता है जो खाली पेट खाने पर पेट की एसिडिटी को बढ़ा सकता है इससे गैस्ट्रिक अलसर होने का खत्रा भी बढ़ जाता है इसलिए टमाटर को खाली पेट खाने से बचना चाहिए दही और अन्य डेरी उत्पादों में लैक्टिक एसिड पाया जाता है जो खाली पेट खाने पर पाचन तंत्र पर बुरा प्रभाव डाल सकता है इससे पेट में गैस, ग्लोटिंग और असहजता हो सकती है खास कर उन लोगों को जो लैक्टोज इंटोलरेंट हैं उन्हें दही या दूद को खाली पेट नहीं खाना चाहिए सुबह खाली पेट चाह या कौफी पीना आम बात है लेकिन यह पेट के लिए नुकसान दायक हो सकता है इससे पेट में एसिट की मातरा बढ़ जाती है जिससे एसिडिटी और पेट में जलन की समस्या उत्पन नहो सकती है इसके अलावा चाय और कौफी में मौजूद कैफीन पेट की दीवारों को प्रभावित कर सकता है और गैस्ट्रिक अलसर का खतरा बढ़ा सकता है आयूर्वेद में भोजन का समय और उसकी प्रकृती पर विशेश ध्यान दिया जाता है आयूर्वेद के अनुसार सुबह का समय वाद दोश का होता है जो शरीर की गतिविधियों को नियंत्रित करता है इसलिए सुबह के समय हलका और पाचन में सरल भोजन करना चाहिए आयूर्वेद के अनुसार सुबह खाली पेट एक चम्मच घी खाने से शरीर को वाद दोश से बचाया जा सकता है घी शरीर के सभी कोशिकाओं को पोशन देता है और जोडों को लचीला बनाता है इसके अलावा यह पाचन तंत्र को सुधारता है और शरीर से विशाक्त पदार्थों को बाहर निकालता है विज्ञान क्या कहता है? विज्ञान भी इस बात की पुष्टी करता है कि सुबह खाली पेट सही चीजें खाने से शरीर को कई फायदे होते हैं खाली पेट खाने से शरीर को तुरंत पोशक्त तत्व मिलते हैं जो दिन भर के लिए उर्जा प्रदान करते हैं इसके अलावा खाली पेट खाने से शरीर के मेटाबोलिस्म को भी बढ़ावा मिलता है जिससे वजन नियंत्रित करने में मदद मिलती है कुछ शोध यह भी बताते हैं कि खाली पेट खाने से शरीर में हार्मोनल संतुलन बनाय रखने में मदद मिलती है यह खास कर उन लोगों के लिए लाबकारी हो सकता है जिने थाइराइड या हार्मोनल असंतुलन की समस्या है खाली पेट खाने के लिए सही चीजों का चुनाव करना अत्यंत महत्वपूर्ण है यह न केवल आपके शारीरिक स्वास्थे को सुधारता है बलकि मानसिक और भावनात्मक संतुलन बनाए रखने में भी मदद करता है सही भोजन का चुनाव आपको दिन भर उर्जावान बनाए रख सकता है और कई बीमारियों से भी बचा सकता है हलांकि हर व्यक्ति का शरीर अलग होता है इसलिए जो चीजें एक व्यक्ति के लिए लाभकारी हो सकती है वो दूसरे के लिए नहीं हो सकती इसलिए किसी भी नई आदत को अपनाने से पहले एक बार अपने डॉक्टर या आहार विशेशग्य से परामर्श जरूर ले